C.I.E.T. and C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है कक्षा 3 की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का छेठा पाठ खाना अपना अपना कुछ बच्चे आपस में बात चीत कर रहे हैं कल रात मैंने बाजरे की रोटी और गुड़ खाया था मैंने तो दालभाद बनाया था मेरे घर तो कल खाना ही नहीं बना बीजी के साथ हम गुरदवारे गए थे वही लंगर में दाल रोटी खाई थी मेरी माने माच बनाई थी मैंने खूब खाई बहुत अच्छी थी माने खीर पूरी बनाई थी जो मुझे अच्छी नहीं लगती इसलिए मैं तो अंडे की भुजिया खाकर सो गई मेरी माच जिस घर में काम करती है वहाँ से नूडल्स लाई थी सबको मज़ा आया तुमने कल क्या क्या खाया उनके नाम लिखो क्या तुम्हारी कक्षा में कल सबने एक जैसा खाना खाया था ऐसा क्यों एक बच्चे के घर खाना बना ही नहीं ये गिन काड़नों से हो सकता है क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है कि भूख लगी हो और कुछ भी खाने को नहीं मिला अगर हाँ, तो क्यों? तुम्हें कैसे पदा चलता है कि भूख लगी है? जब तुम्हें भूख लगती है, तब तुम्हें कैसा महसूस होता है? अपना अपना खाना विपुल के परिवार में कुछ लोग कई चीज़े नहीं खाते, जो वो खाता है सोचो उसके परिवार के लोग वे चीज़े खाते ही नहीं या खा नहीं सकते आओ विपुल के परिवार के वारे में सुने स्कूल से घर जाते जाते विपुल ने एक भुट्टा खरीदा भुट्टा खाते खाते विपुल घर में घुसा और मा से पूछा मा चुटकी कहा है? पहले तो मैं उसे ही देखूंगा मा ने हसते हुए कहा चुटकी उपर कमरे में है विपुल ने दादी का हाथ पकड़ कर कहा दादी तुम भी चलो ना माने कहा रुको मैंने बाग की रोटी दाल में डाल कर रखी है पहले वे खा तो लें बेटा आज तो दाल में शक्कर ठीक से डाली है न यहाँ नागपुर आकर तुम लोग अपना खाना भूलते जा रहे हो दादी माने कहा माने जवाव दिया बाग मैंने चक्कर देखी है बढ़िया बनी है मैं दादी का खाना भी उपर दे जाता हूँ कहते हुए विपुल ने थाली उठाई और फटाफट सीड़ियां चड़ गया दादी चल्दी चड़ो न विपुल ने पुकारा दादी ने कहा जब मैं तुम्हारी उम्र की थी तब मैं इतनी देर में सीड़ियां तो क्या पहाड भी चड़ जाती थी विपुल ने अंदर जाकर अपना भुट्टा मामी को थमाया और हाथ दोकर छुटकी को उठा लिया अचानक छुटकी ने रोना शुरू कर दिया ये अब ऐसे चुप नहीं होगी इसे भूख लगी है कहते हुए मामी छुटकी को दूद पिलाने बैट गई दादी सीडियां जल्दी क्यों नहीं चड़ पाई दादी को दाल किस तरह से खाना पसंद है कहानी में जितने लोग आए उन में से कितने लोग भुट्टा खा पाएंगे और क्यों क्या सभी बूढे लोग भुट्टा नहीं खा पाते चार महिने तक चुटकी केवल अपनी मा का ही दूद पियेगी वो ही उसका खाना है सोचो क्यों अपने आसपास के बड़ों से पूच कर बताओ बच्चा क्या क्या खा पाता है? क्या क्या नहीं खा पाता जवान क्या-क्या खापाते हैं, क्या-क्या नहीं खापाते बूड़े क्या-क्या खापाते हैं, क्या-क्या नहीं खापाते ये तो थी कुछ चीजों को खा सकने और नहीं खा सकने की बात क्या हम वे सभी चीजे खाते हैं, जो हम खा सकते हैं? नहीं न, आओ बात करें उन चीजों की, जिने हम खाते हैं जिन चीजों को तुम ज्यादा खाते हो, उन पर गोले का निशान लगाओ चावल, रागी, मक्का, बाजरा, गेहुं, जै, कप्पा यानि टैपियो का जो हमारा भोजन ज्यादा तर इनी चीजों से बनता है अलग-अलग जगहों पर इन मेंसे कुछ चीजों को अधिक खाया जाता है जो चीजें जहां आसानी से पैदा होती हैं, वहाँ पर वे ज्यादा खाय जाती है पता लगाओ इन में से कौन-कौन सी चीज कहां-कहां अधिक खाई जाती है हम लोग अलग-अलग चीजें तो खाते ही हैं एक ही चीज का इस्तेमाल करके अलग-अलग भोजन भी बनाते हैं पता करो और लिखो कि गेहूं और चावल से क्या-क्या बनता है जैसे गेहूं से बनता है रोटी, हल्वा, चावल से बनता है दोसा, पुलाओ क्यों? कितनी चीजें लिखी तुमने? इसी तरह अलग-अलग जगाओं पर अलग-अलग तरह की दालें, सबजियां, फल, मास आदी खाया जाता है कुछ लोग कुछ पसंद करते हैं, तो कुछ लोग कुछ और, अब बात करते हैं पसंद और नापसंद की पसंद अपनी-अपनी उन तीन चीजों के नाम लिखो, जो तुम्हें खाने में पसंद हैं और तीन चीजों के नाम लिखो जो तुम्हें खाने में नापसंद है क्या तुम्हारी पसंद नापसंद तुम्हारे परिवार के लोगों से मिलती है क्या तुम्हारी पसंद नापसंद तुम्हारे दोस्त की पसंद नापसंद से मिलती है आओ, अब कुछ लोगों से बात करें और पता लगाएं उन्हें क्या खाना अच्छा लगता है ली चेन कहती है, मैं हौंग कॉंग में रहती हूँ, मुझे और मेरी मा को साप खाना पसंद है जब भी हमारी साप खाने की इच्छा होती है, तब हम पास के एक होटल में जाकर लिंग हूफेन खाते हैं जूनी बोली, मैं कश्मीर में रहती हूँ, सर्सों के तेल में बनी मचली मुझे बहुत पसंद है एक बार हम गुवा गए थे, वहाँ हमने मचली खाई, पर स्वाद बहुत ही अलग था मा ने कहा, अरे ये तो नारियल के तेल में बनी समंदर की मचली है, स्वाद तो अलग होगा ही टॉमस बोला, मैं केरल में रहता हूँ, मुझे सबसे अच्छी दो चीज़े लगती है, वे चीज़ें मेरे घर के आंगन में ही उगती है एक उपर उँचे पेड़ पर और दूसरी जमीन के नीचे बस नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियो का मिल जाए, तो क्या मज़ा आता है कहां क्या खाया जाता है, ये आखिर निर्भर किस पर होता है दिये गए कारणों में से, जो तुम्हें सही लगे, उस पर सही का निशान लगाओ इसके अलावा, जो कारण और हो सकते हैं, वे एक खाली जगा में लिखो वहां क्या असानी से मिलता है, क्या खरीच सकते हो, वहां के रिती डिवास कैसे है जो चीजें खाई जाती हैं, उन पर सही का निशान लगाओ यदि तुम्हें किसी चीज के बारे में नहीं पता, तो शिक्षक से पूछ सकते हो केले के फूल, सैंजन के फूल, खुम्बी, कमल डंडी, लाल चीटी, पिछले दिन की रोटी, नारियल का तेल, मुर्गी का अंडा, अर्वी के पत्ते, चूहा, मचली, बाजरे की रोटी, मेंधक, उटनी का दूद, गोभी, मास, कलॉंजी, केकड़ा, घास, आमुला, चने की रोटी, इन में से जो चीजें खाई जाती हैं, उन पर सही का निशान लगाओ खाने की कुछ ऐसी चीजों के नाम लिखो, जो तुमने कभी नहीं खाई, लेकिन खाने का मन करता है अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठे पुस्तक का छटा पाठ खाना अपना अपना, प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T, नई दिल्ली, भारत